जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. कैसे हो बच्चे आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, आप सभी के लिए Bharatvarsh Classes लेकर आया है Class 5 Math के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। बच्चों, आप सभी जानते हो कि कल 9 मई 2023 दिन मंगलवार को आप सभी को गणित का एग्ज़ाम है और इसी को ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ गणित के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। प्यारे बच्चों, यह सेट 1 है, इसमें हम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप सभी यदि नए हो Bharatvarsh Classes पर तो बच्चा आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिएगा। तो जल्दी से लाइक और शेयर कीजिए और चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न दे रखा है, किसी एक बिंदु से प्रारंभ होकर दूर अनंत तक जाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? देखिए, यहाँ से प्रारंभ हो रहा है और दूर अनंत तक चला जा रहा है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? तो इसे हम लोग किरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? किरण बोलते हैं। यानी इसका एक छोर तो पता है लेकिन दूसरा छोर पता नहीं है। आप सभी जानते हो कि सूरज से जो रोशनी आती है उसे भी किरण कहते हैं, क्योंकि वह जहाँ से आ रही है वो तो पता है लेकिन उसका अंत नहीं पता है, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? किरण बोलते हैं। दूसरा संख्या, दूसरा प्रश्न दे रखा है बच्चा, वह कोण जिसका मान 90 डिग्री से कम हो क्या कहलाता है? तो बच्चों आपको इस प्रश्न में तीन चीज़ें याद रखनी है। पहला कि 90 डिग्री से कम, दूसरा याद रखना है 90 डिग्री के बराबर, और तीसरा याद रखना है 90 डिग्री से अधिक। तो पहला है कि 90 डिग्री से कम हो, 90 डिग्री से कम हो तो बोलेंगे न्यून कोण। क्या बोलेंगे बच्चा? न्यून कोण। 90 डिग्री के बराबर हो तो बोलेंगे समकोण। क्या बोलेंगे? समकोण। और 90 डिग्री से अधिक हो तो बोलेंगे अधिक कोण। कितना बोलेंगे बच्चा? अधिक कोण। ये तीन आपको बात याद रखना है। तीसरा प्रश्न को देखिए, तो तीसरा प्रश्न दे रखा है, एक प्रखंड में महिला और पुरुष की कुल आबादी 23,468 है, महिलाओं की आबादी 12,870 है, पुरुषों की आबादी ज्ञात कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चा, इस प्रकार का प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। तो देखिए कितना है यहाँ पे, 23,468 यहाँ पे कुल आबादी है, तो 23,468 लिख लेंगे। महिलाओं की आबादी 12,870 है, तो इसमें से हम 12,870 को क्या करेंगे, घटा देंगे, हमें पता चल जाएगा कि पुरुषों की आबादी कितनी है। तो घटाइए जल्दी से, यहाँ पे 8 में से 0 घटाएंगे तो 8 बचेगा, है ना। 6 में से 7 नहीं घटेगा, बगल वाले से पैंचा लेंगे तो हो गया 16, 16 में से 7 घटाइए तो 7, 8 9 10 11 12 13 14 15 16, 9 बच गया, 9 लिख देंगे। 4 था, इसमें से एक पैंचा दिया, बचा 3, 3 में से 8 नहीं घटेगा, पैंचा लेंगे 13, 13 में से 8 घटाइए तो 8 9 10 11 12 13, 5 बचा। यहाँ पे पैंचा दिया था 2, 2 में 2 घटाएंगे तो 0, यहाँ पे 2 में 1 घटाएंगे तो 1, तो कितना आया 10,598। कितना होगा?
पुरुषों की आबादी दस हज़ार पाँच सौ अंठानवे होगा। चौथा प्रश्न को देखिए, चौथा प्रश्न दे रखा है बच्चा, यहाँ पे देखिए संख्या, इस संख्या से ये कितना अधिक है ये हमसे पूछ रखा है। तो देखिए इन दोनों में से बड़ा कौन है, बड़ा ये है, तो इसको हम ऊपर लिखते हैं निन्यानवे, यहाँ पे निन्यानवे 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 और नौ इतना है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः सात, तीन दो पाँच दो सात, ठीक है। अब इस संख्या को हम नीचे लिखेंगे आठ नौ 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 नौ, और इसमें से हम क्या करेंगे, इसको घटा देंगे। नौ में से नौ ज़ीरो, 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 नौ में से एक आठ, नौ में से आठ एक, ऐसे करके आपको घटा लेना है, यानी इतना अधिक है। प्रश्न संख्या पांचवा देखिए, पांचवा प्रश्न कहता है एक खिलौने का मूल्य, एक खिलौना छप्पन रुपये में मिलता है, एक सौ बारह रुपये में कितने खिलौने मिलेंगे? तो देखिए एक खिलौने का दाम कितना है, छप्पन रुपये। हमसे पूछ रखा है कि एक सौ बारह रुपये में कितने मिलेंगे, तो हम एक सौ बारह को छप्पन से भाग दे देंगे। एक सौ बारह यानी दो बार में आएगा, एक सौ बारह कितने बच गए, जीरो यानी दो। कितने मिलेंगे बच्चा, दो। एक खिलौने का दाम छप्पन रुपये है तो एक सौ बारह रुपये में दो खिलौने मिलेंगे। प्रश्न संख्या पांचवा दे रखा है, पाँच लीटर सरसों के तेल की कीमत पाँच सौ बीस रुपये है, एक लीटर तेल की कीमत बताइए। बहुत ही आसान प्रश्न है, पाँच लीटर पाँच सौ बीस रुपये में मिल रहा है तो एक लीटर का ज्ञात करना है, तो पाँच सौ बीस को पाँच से भाग दे देंगे, पाँच एकम पाँच आ गया, ठीक है। पाँच में पाँच घटाएंगे तो ज़ीरो, अब यहाँ दो उतारेंगे, पाँच का पहाड़ा में दो तो नहीं आता है तो एक और अंक उतारेंगे। हम जानते हैं कि जब हम दो अंक एक साथ उतारते हैं तो यहाँ पे हम जीरो बिठा देते हैं, तो पाँच चौके बीस कट गया पूरी तरह से, एक सौ चार, यानी एक सौ चार रुपये एक लीटर तेल की कीमत होगी। कितनी होगी बच्चा, एक सौ चार रुपये, एक सौ चार रुपये प्रति लीटर। छठा प्रश्न का उत्तर होगा। सातवां प्रश्न है बच्चा, नौ हजार आठ सौ पचहत्तर का प्रसारित रूप क्या होगा? यहाँ पे देखिए नौ, नौ लिखेंगे, नौ के बाद तीन अंक है तो नौ के बाद तीन जीरो लगा देंगे, फिर प्लस आठ लिखेंगे, आठ के बाद दो जीरो, फिर प्लस सात, सात के बाद एक जीरो और प्लस पाँच, तो इस प्रकार आठ हज-, नौ हज़ार आठ सौ पचहत्तर का प्रसारित रूप होगा। प्रश्न संख्या आठवां देखिए, प्रश्न संख्या आठवां है छः हज़ार दो सौ सत्तर में दो का सात का स्थानीय मान क्या होगा? देखिए सबसे पहले दो कहाँ है, यहाँ पे है, दो लिखेंगे, दो के बाद कितने अंक हैं, दो अंक, तो दो जीरो लगा देंगे, यानी दो का स्थानीय मान दो जीरो जीरो होगा। सात का स्थानीय मान क्या होगा, सात के बाद एक अंक है तो ऐसे यानी दो का स्थानीय मान दो सौ और सात का स्थानीय मान सत्तर होगा। प्रश्न संख्या नौवां दे रखा है बच्चा कि चार छः आठ के पहले दो साझा गुणज बताइए। गुणज का अर्थ होता है यहाँ पे पहाड़ा। तो चार चार छः और आठ, इन तीनों का पहाड़ा में कौन सी ऐसी संख्या है जो यहाँ पे समान आती है, पहले बताना है। तो देखिए बारह, बारह तो नहीं आएगा, चौबीस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आठ का चार छः चौबीस और यहाँ आठ का पहाड़ा भी आएगा। चौबीस के बाद आप अड़तालीस लिख लीजिए, ठीक है। चौबीस और अड़तालीस ये जो संख्याएं हैं वो इन दोनों का पहला दो साझा गुणज हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, चार और अट्ठारह के साझा गुणनखंड निकालिए। गुणनखंड क्या है? जो इन दोनों संख्याओं को भाग दे। गुणज और गुणनखंड में क्या अंतर होता है बच्चा? गुणज का मतलब होता है पहाड़ा और गुणनखंड का मतलब होता है कि इन दोनों को जो जो भाग दे दे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, साझा निकालना है। किसका किसका पहाड़ा में चार और अट्ठारह दोनों आता है। तो सबसे पहले एक, एक का पहाड़ा में चार और अट्ठारह आएगा और दो, तो पहले दो साझा गुणनखंड एक और दो हो जाएंगे। एक का पहाड़ा में भी चार आएगा, एक का पहाड़ा में भी अठारह आएगा, दो का पहाड़ा में चार आएगा, दो का पहाड़ा में अठारह भी आएगा। ग्यारह प्रश्न है, इन्हें जोड़िए। देखिए ये प्रश्न अधूरा है, मैं इस प्रश्न को पूरा कर देता हूँ। यहाँ पे हमें भिन्न का जोड़ करना है। देखिए पाँच बट्टे नौ प्लस तीन बट्टे नौ है। देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले बच्चा किसी भी भिन्न का जो ऊपर का भाग होता है उसे बोलते हैं अंश। क्या बोलते हैं? अंश। और नीचे का भाग को बोलते हैं हर। यहाँ पे देखिए यहाँ भी नौ है, यहाँ भी नौ है, यानी इन दोनों का हर बराबर है। क्या बराबर है बच्चा? हर बराबर है। तो देखिए हर जब बराबर है तो यहाँ पे हर को एक बार लिख लीजिए, नौ लिख लिया आपने। ऊपर में अंश में यहाँ पे है पाँच तो पाँच लिखेंगे, जोड़ है तो जोड़ लिखेंगे, यहाँ पे है तीन तो तीन लिखेंगे, पाँच और तीन आठ बट्टा नौ, आठ बट्टे नौ इसका उत्तर हो जाएगा। ये तो था जोड़, यहाँ पे घटाव रहता तो पाँच में से तीन घटा देते हैं। इसी प्रकार बारहवां प्रश्न है, मोहन के पास चार रोटी है, उसने तीन चौथाई रोटी खाई। अब बताइए कि मोहन के पास कितनी रोटी बची। उसके पास चार रोटी थी, चार का तीन चौथाई खा गया, यानी तीन बट्टे चार खा गया, तो चार से चार कट गया, तीन है ना, तीन बचा। प्रश्न संख्या तेरहवां, एक विद्यालय में चार सौ छात्र हैं, छात्रों की तीन चौथाई छात्राएं हैं, बताइए कि विद्यालय में कुल कितने छात्र हैं। सबसे पहले हमें पता है कि छात्र यानी बालक हैं चार सौ, तो चार सौ हम साइड में लिख लेंगे। अब हमें छात्राओं की संख्या ज्ञात करनी है, तो चार सौ का तीन चौथाई छात्राएं हैं, तो तीन बट्टे चार, चार का पहाड़ा में चार सौ कट जाएगा सौ बार में, सौ तिया तीन सौ, तीन सौ आ गया। यानी छात्र हैं चार सौ और तीन सौ है छात्राएं, चार तीन सात सौ, कुल कितने हो गए? कुल सात सौ छात्र छात्राएं हैं। खाली स्थान को भरिए। हमें बतलाना है कि एक सौ पंद्रह मीटर कितने सेंट, यहाँ पे 115 मीटर ऐसे लिख रखा है, प्रश्न ये अधूरा है, ठीक है। मीटर को सेंटीमीटर में बदलना होगा शायद। तो देखिए एक मीटर में होता है 100 सेंटीमीटर, एक मीटर में कितना होता है? 100 सेंटीमीटर होता है। तो 115 मीटर में कितना होगा? तो 115 लिखिए, उसके पीछे दो जीरो लगा दीजिए, 11,500 सेंटीमीटर। 22 किलोमीटर को मीटर में बदलना है, एक किलोमीटर में होता है 1000 मीटर, कितना होता है बच्चा? 1000 मीटर। तो 22 में होगा 22,000 मीटर, ठीक है, इस प्रकार से बदल लीजिए। रहीम, <clears throat> पंद्रहवां प्रश्न है, रहीम ने 225 किलोमीटर 350 मीटर की दूरी बस से तथा 115 किलोमीटर 750 किलोमीटर की दूरी ट्रेन से तय किया। रहीम ने कुल कितनी दूरी तय की? तो देखिए इसको हमें क्या करना है, जोड़ देना है। 225 किलोमीटर 350 मीटर उसने बस से तय की, 115 किलोमीटर और 750 मीटर उन्होंने ट्रेन से तय किया। दोनों को जोड़ दीजिए, जीरो जीरो जीरो, पाँच पाँच दस का जीरो, हाथ में एक, सात तीन दस और एक ग्यारह, एक यहाँ लिखिए, पाँच पाँच दस एक ग्यारह का एक, हाथ में एक, दो एक तीन एक चार, दो एक तीन, तीन सौ इकतालीस मीटर सौ किल, तीन सौ इकतालीस किलोमीटर और सौ मीटर, तीन सौ इकतालीस किलोमीटर सौ मीटर उसने कुल दूरी तय की। तो बच्चा यह था सेट वन। इसी प्रकार से मैं आपको सेट टू, टू और सेट थ्री भी दूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you बच्चा।